आठ आठ। Chhotu Chai La. परिचयात्मक प्रश्न, क्या आपने छोटे बच्चों को दुकानों पर कार्य करते हुए देखा है? क्या होटलों पर छोटे बच्चों को बर्तन धोते हुए या मेज साफ़ करते हुए देखकर आपको अच्छा लगता है? छोटी उम्र में उन्हें होटलों पर होना चाहिए या विद्यालय में? प्रतिबिंब, पाठ के माध्यम से बालकों को सुखी भविष्य के लिए पढ़ाई लिखाई का महत्व समझाना। परिकल्पना, क्या आपने ढाबे पर काम करने वाले छोटू की दुखद कहानी सुनी है? रात के ग्यारह बज गई थी और ग्राहक थे कि ढाबा छोड़ने को तैयार न थे। बस यही आवाज़ें वातावरण में गूंज रही थी, Chhotu Chai La, छोटू पानी ला, छोटू गर्म रोटी ला। छोटू भाग भाग कर सारे काम करता। तनिक भी देर होते ही या तो ग्राहक भद्दी गालियाँ देते या ढाबे का मालिक। दिन भर का थका हारा छोटू आँखों में नींद लिए सबकी हाजिरी बजा रहा था। नींद और थकावट अचानक उसके हाथ से चाय की केतली छूट गई। गर्म खौलती चाय उसके पैरों पर गिरी। चाय के कुछ छींटे एक ग्राहक के ऊपर भी जा पड़े। शराबी ग्राहक तुरंत खड़ा हो गया और छोटू को गालियाँ देने लगा। छोटू सहम गया था। ढाबे का मालिक तुरंत उठा और लात घूंसों से छोटू को पीटने लगा। वह गालियाँ भी दिए जा रहा था। छोटू के साथ प्रतिदिन यही सब होता। रात को बारह बजे के बाद ढाबे पर रौनक घटती, तब मालिक उसे खाना देता। इसके बाद वह सारी मेजों से जूठन आदि साफ़ करके बर्तन साफ़ करने पर लग जाता। एक बजे के बाद वह इस कार्य से मुक्त होता। तब तक ढाबे का मालिक झपकियाँ लेता रहता। वह ढाबा बंद करके जाता तो छोटू एक मैला सा बिस्तर निकालकर बाहर रख लेता और दो बेंचों को जोड़कर उस पर बिछाकर सो जाता। सुबह छह बजे मालिक का भाई आकर उसकी रजाई खींच कर कहता, छोटू, खड़ा हो। वह ढाबा खोलता और छोटू के लिए एक और अभागा दिन शुरू हो जाता। ठंड से सुखड़ता हुआ वह मरे मन से उठता, बिस्तर को यूँ ही लपेटकर ढाबे के पीछे रखकर झाड़ू उठाता। सारे में झाड़ू लगाता, तब तक मालिक का भाई अपने बैठने की जगह ठीक करता। झाड़ू लगाकर छोटू भट्टी सुलगाता। इसके बाद ग्राहकों के आने का सिलसिला शुरू हो जाता। अचानक आज उसके चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। छोटे छोटे बच्चे स्कूल जा रहे थे। वह अपना काम भूलकर उस सुखद सपने में खो गया। अरे कहाँ मर गया छोटू?
बर्तन क्या तेरा बाप आकर धोएगा? काम चोर, जरा सी निगाह हटी नहीं कि काम छोड़कर मटर गश्ती करने लगता है। कड़क कर बोला मालिक का भाई। छोटू का सुखद स्वप्न टूट गया। मायूस सा वह टूटी के नीचे रखे बर्तन धोने लगा। आज उसका मन काम में नहीं लग रहा था। दो माह से वह इस ढाबे पर था। नौकरी के नाम पर दिन भर गालियाँ, थप्पड़ और घूंसे। आधा पेट खाना और मैले बिस्तर पर चार पाँच घंटे की आधी अधूरी नींद। वह रह रहकर उस घड़ी को कोसता जब वह घर से भागकर भटकता हुआ इस ढाबे पर आ गया था। मालिक ने कपट भरी दया दिखाते हुए उसे काम पर रख लिया था, परंतु वह दया थोड़ी ही देर बाद ओझल हो गई थी, जब उससे पहले दिन एक प्लेट टूटी। मालिक ने उसे थप्पड़ और पचास गालियों की सौगात इस कार्य के लिए दी थी। यह सब याद करके उसकी आँखों में आँसू आ गए। बर्तन भट्टी के पास रखकर उसने तैयार चाय ग्राहक को दी। बच्चे अभी स्कूल जा रहे थे। वह कनखियों से उस ओर देखता और अपने अतीत को उससे जोड़ने का प्रयत्न करता। दिन बीतता रहा। रात हुई और वह उसी तरह काम निपटाकर बिस्तर बिछाकर लेट गया। ढाबे का मालिक जा चुका था। आज छोटू की आँखों में नींद न थी। आज उसे ढाबे और ढाबे वाले से घृणा हो गई थी। लगभग चार बजे ढाबे के सामने सड़क पार के मैदान में बच्चे क्रिकेट खेल रहे थे। उनकी गेंद सड़क के इस ओर आ गई थी, जिसे उठाकर छोटू ने पूरी ताकत से उनकी ओर फेंक दिया था। लड़के बड़े खुश थे। गेंद को हाथ लगाने भर से उसका शरीर रोमांचित हो गया था। उसे रह रहकर वह साल याद आ रहा था जब वह गाँव में हम उम्र बच्चों के साथ क्रिकेट खेलता, चौके छक्के लगाता और किलकारियाँ मारता। सुबह शाम घर के कामों में हाथ बटाता, त्योहारों पर पकवान खाता। वैसे भी घर में दूध घी की कोई कमी तो थी नहीं। रात बहुत हो चुकी थी और नींद थी कि जाने कहाँ रुक गई थी। अचानक उसके मन में विचार आया, छोटू, रात का समय है, कोई देख भी नहीं रहा है। भाग जा भाग जा, वापस गाँव पहुँच जा। तेरी माँ का तेरे बगैर रो रो कर बुरा हाल हो गया होगा। छोटा भाई और बहन उससे कितना प्रेम करते थे, वे भी रोते होंगे। पिताजी भले ही कठोर स्वभाव के हैं, पीटते हैं, फिर भी वे इतने बुरे तो नहीं कि उन्हें छोड़कर भागा जाए। यहाँ तो हर रोज चोर की मार और गालियाँ, कितना अपमान और कितनी घृणा। सब कुछ सोच सोच कर वह अशांत हो उठा।
गाँव लौटकर वह फिर से स्कूल जाया करेगा। काम में माँ पिताजी का हाथ बटाएगा, क्रिकेट कबड्डी खेलेगा। पिताजी डांटेंगे पीटेंगे तो क्या, प्यार भी तो करेंगे। वह सब घर स्कूल के काम ज़िम्मेदारी से करेगा। उसे वह बुरी घड़ी याद आ गई जब स्कूल न जाने पर पिताजी ने उसे चांटा मारा था और वह बस्ता स्कूल में ही छोड़कर घर से भाग गया था। आज उसे अपनी गलतियों पर रह रहकर पछतावा हो रहा था। उसने फटी हुई रजाई एक ओर फेंकी और चप्पल पहनकर खड़ा हो गया। मन में घर लौटने का विचार ज़ोर मार रहा था। वह कुछ सोचता हुआ ढाबे के छप्पर से बाहर आया। चाँद की भरपूर चांदनी ने वातावरण पर सफ़ेद रेशमी चादर फैला रखी थी। उसने इधर उधर देखा और सड़क पार कर गया। यहीं से एक कच्चा रास्ता विभिन्न गाँवों में से होता हुआ उसके गाँव तक जाता था। अब छोटू किसी की चाय नहीं लाएगा। घर जाकर माता पिता से क्षमा मांग लेगा और इस अभागे समय की सीख को पल्ले से बांधेगा। घर वापस लौटने की खुशी में वह बढ़ता।